हेलो फ्रेंड्स, आज की नई वीडियो में आपका स्वागत है। आ, बहुत सारे क्वेश्चंस रिगार्डिंग FundzBazar आ रहे थे, तो मैंने सोचा शॉर्ट वीडियो बना के आपके साथ ये सारे क्वेश्चन आंसर्स के क्वेश्चन आंसर्स ले लिए जाए। तो आज जो भी वीडियो में होने वाला है वो सारा है FundzBazar के जो भी क्वेश्चंस है वो आप जो कमेंट में पूछते हैं उसके बारे में है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस लिक्विड लोन के ऊपर आ रहे हैं। FundzBazar में जो लिक्विड लोन का ऑप्शन है वो क्या है, उसके बारे में आप ज़्यादा जानकारी दीजिए। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि प्रोसीजर तो नहीं बता पाऊँगा, मगर आपको बता रहा हूँ पी टू पी इन्वेस्टमेंट का नाम आपने सुना होगा। तो P to P peer to peer investment जो होता है, वहाँ पे अगर आपको एज ए इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना है तो आपको एक फिक्स अमाउंट का रिटर्न्स मिलता है। जैसे कि एट परसेंट से लेके टेन परसेंट तक का आपको फिक्स रिटर्न मिलता है। उसमें लॉक इन पीरियड भी होता है और फ्री पीरियड भी होता है। आप कभी भी पैसा विड्रॉ कर सकते हो, उसको लिक्विड वाला इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। तो वो एक ऑप्शन है आपके लिए। पी टू पी इन्वेस्टमेंट में अगर आपको इन्वेस्ट करना है कैटेगरी के अंदर, तो आपके लिए वो लिक्विड लोन का जो इन्वेस्टमेंट है वो बेस्ट है। आप लिक्विड फंड के भी जाए उसमें अगर इन्वेस्ट करेंगे तो भी आप आपके पैसे को, कंटिजेंसी फंड को वहाँ पे मैनेज कर पाएंगे ईजिली। वहाँ से विड्रॉ भी कर सकते हैं और वहाँ से अच्छे से अच्छा रिटर्न भी, गारंटेड रिटर्न, फिक्स रिटर्न होता है, मार्केट लिंक नहीं होता है। तो अगर आपको उसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो कमेंट में बताना, तो मैं उसके ऊपर डेडिकेटेड एक वीडियो बना दूंगा। किसी ने लिखा हुआ है कि FundzBazar में एसआईपी कैसे शुरू करें, तो उसके बारे में एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं कि FundzBazar में कैसे आप एप्लीकेशन के अंदर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अदरवाइज ये वीडियो के नीचे मैं एक फॉर्म दे दूंगा, उसमें आप आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह अगर ड्रॉप कर देंगे तो हम हमको आपको सामने से कॉल करके FundzBazar में अकाउंट ओपन करने के लिए और वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने का जो भी आपको गाइडेंस है वो हम देंगे और आप हमसे जुड़ के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। किसी ने कमेंट किया है कि FundzBazar में चार्जेस कितने होते हैं। अगर आपको म्यूचुअल फंड में सिर्फ इन्वेस्ट करना है तो कोई चार्जेस नहीं है, लाइफ टाइम तक कोई चार्जेस नहीं है FundzBazar के ऊपर। अगर आपको इक्विटी यानी शेयर मार्केट में डायरेक्ट शेयर्स लेने हैं और डीमेट अकाउंट ओपन करना है FundzBazar में, तो उसके लिए जो स्टैंडर्ड एएमसी चार्जेस है यानी थ्री हंड्रेड रुपीज़ के कुछ चार्जेस है with G plus G S T, और बाकी के जो ब्रोकरेज चार्जेस है वो थर्टी पैसे से स्टार्ट होते हैं। कमेंट किया था कि FundzBazar का रिव्यू दीजिए, FundzBazar में इन्वेस्टमेंट करने से सेफ है या कैसा है। तो FundzBazar जो है वो प्रूडेंट का ही प्लेटफॉर्म है और प्रूडेंट इंडिया का biggest, one of the biggest mutual fund distributor है। प्रूडेंट अभी शेयर मार्केट में भी लिस्ट हो चुका है, तो आप समझ ही सकते हैं कि कितना सेफ है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सेफ है आपका इन्वेस्टमेंट, आप FundzBazar में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये थे ऐसे कोई कमेंट्स जो वीडियो के नीचे आ रहे थे और मुझे बहुत टाइम से उसके आंसर देने थे, तो सोचा कि एक वीडियो बनाया जाए और आपके साथ बात की जाए। तो ऐसे ही आप प्यार बनाए रखिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर कोई भी आपको इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, हम ज़रूर से उस कमेंट का आंसर देने के लिए ट्राई करेंगे। मिलते हैं ऐसी कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।